आपके सामने इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है। In Elasticsearch an alias is an additional name या फिर label assigned to one or more indexes. हमने देखा है भाई एक Index का एक नाम होता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। Alias क्या होता है? Alias उसका दूसरा नाम होता है। जैसे हम क्या करते हैं, कभी-कभी हम क्या करते हैं, अपना असली नाम नहीं बताते हैं वेबसाइट्स को, ठीक है ना, अपना Alias यूज कर लेते हैं, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पर है Index का दूसरा नाम Alias है। अब वो Alias जो है वो कई सारे इंडेक्सेस को पॉइंट कर सकता है, ठीक है। फिर लिखा है it acts as a pointer to the underlying indexes allowing users to interact with them using a more user friendly name. Aliases are dynamic and can be added, removed और changed at any time without re-indexing the data. अब देखिए हमने पिछले कुछ वीडियोस में ये देखा था कि हम मैपिंग जो है ना वो चेंज नहीं कर सकते हैं Index की, जिसकी वजह से हमने री इंडेक्स एपीआई पढ़ी थी, क्योंकि हमें जरूरत पड़ी एक न्यू Index क्रिएट करने की। समझ रहे बात को? मैंने बताया था, एग्जांपल भी था कि भाई अगर मान लीजिए मेरे पास कोई Index है, मेरे को मैपिंग चेंज करनी है तो मैं नहीं कर पाऊंगा, मेरे को एक नया Index क्रिएट करना पड़ेगा। अच्छा, अब पुराना डेटा उसमें री इंडेक्स एपीआई की हेल्प से कॉपी करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसा क्यों किया? अच्छा, अब आपने देखो चेंज तो कर दिया है। मान लीजिए पुराने Index का नाम था स्टूडेंट्स, दूसरे Index का जो आपने नया बनाया है स्टूडेंट्स we to. अच्छा, अब आपको री इंडेक्स तो करना ही पड़ा और अपने एप्लीकेशन कोड में भी वो चेंज करना पड़ेगा क्योंकि आपने नाम बदल दिया, ठीक है। लेकिन अगर आप Alias यूज कर रहे होते तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक है। Alias किसको पॉइंट कर रहा है बस वो चेंज कर देते हैं, ठीक है। मान लीजिए दो मेरे पास क्या है, दो मेरे पास Index है और एक Alias है। अभी Alias स्टूडेंट्स को पॉइंट कर रहा है ना, पुराने वाले को, ठीक है। अब मैंने स्टूडेंट्स we to बना दिया, अब Alias जो है वो स्टूडेंट्स we to को पॉइंट कर देगा, ठीक है। एप्लीकेशन कोड में कुछ चेंज ही नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, ये और लास्ट लाइन में लिखा हुआ है कि भैया कुछ भी कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं किसी भी टाइम पर। अच्छी बात है, ठीक है। पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे, कोड भी देखेंगे, बेसिकली एपीआई वगैरह भी देखेंगे। लिखा हुआ है भाई पर्पस क्या है Elasticsearch Alias का, एक तो मैंने अभी बता दिया, ठीक है ना, देख लेते हैं। एब्स्ट्रैक्शन एंड डीकपलिंग लिखा हुआ देखिएगा, Aliases provide an abstraction layer separating the physical index names from logical names used in the applications. This decoupling is beneficial when you want to change or reorganize your index structure without affecting your applications. समझ रहे बात को, जो मैंने अभी आपको बताया था वही एग्जांपल है। फिर है ब्लू ग्रीन डिप्लॉयमेंट्स। सेम चीज जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी वो दूसरी भाषा में लिखा हुआ है यहाँ पर, ब्लू ग्रीन डिप्लॉयमेंट्स। अगर आपको नहीं पता है इसका मतलब क्या होता है, ब्लू का मतलब कि करंट वर्जन, ग्रीन का मतलब जो है न्यू वर्जन, ठीक है ना। अगर आप कुछ डिप्लॉयमेंट कर रहे हैं, स्विच कर रहे हैं कुछ पुराने से नए पर, तो उसको क्या बोल देंगे, ब्लू ग्रीन डिप्लॉयमेंट बोल देंगे, ठीक है। फैंसी वर्ड है बस। तो वही लिखा हुआ है, during the deployment of new version of an index, aliases can be used to perform blue green deployment by switching the alias from Old index to new index, you can ensure zero downtime and smooth transition. Simple सी बात है, ठीक है ना। अगर मान लीजिए Alias नहीं होता तो हमें एप्लीकेशन कोड में चेंज करना पड़ता, वही कहानी है सारी। अच्छा, एक और चीज, filtered queries. Aliases enable the use of filtered queries. You can define an alias with a specific filter as well, ठीक है ना, and all queries related through that alias will be automatically filtered accordingly. यानी कि जब आप Alias क्रिएट कर रहे होगे तभी दे दीजिए फिल्टर, समझ रहे हैं, तभी फिल्टर दे दीजिए। और जब आप क्वेरी करेंगे उस Alias के थ्रू, है ना, तो आपको वहां पर फिल्टर लिखने की आवश्यकता नहीं क्वेरी में, समझ रहे हैं, क्योंकि आपने जब Alias क्रिएट किया था तभी आपने वो क्वेरी दे दी थी। एग्जाम्पल देखेंगे अभी। एक और फायदा, cross cluster search. Aliases can also be used to perform cross cluster search, allowing you to run queries across multiple clusters as if they were a single entity. मान लीजिए आपके दो क्लस्टर हैं, एक में ऑर्डर का डेटा है, एक में कस्टमर का डेटा है, तो हम इस तरह से Alias क्रिएट कर सकते हैं कि वो पॉइंट करे डेटा को दोनों क्लस्टर में। तो जब हम सर्च करेंगे तो हमें दोनों क्लस्टर का डेटा मिल जाएगा। ठीक है, देख लिया, कथा सुन लिया हमने, बहुत अच्छा होता है Alias. अब देखते हैं creating, retrieving, updating and removing. जाते हैं किबाना पर। मान लेते हैं एक स्टूडेंट नाम का हमारे पास Index है, ठीक है, अगर ऑलरेडी होगा तो हम डिलीट कर देते हैं पहले, ठीक है, नहीं है हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है, हटाते हैं। तो करते हैं पुट स्टूडेंट्स डॉक वन, ठीक है, ऑन द फ्लाई क्रिएट कर रहा हूँ। नाम क्या है, राम है बंदे का, और एज है उसकी दस साल, ठीक है, क्रिएट हो गया, अच्छी बात है। चलिए अब मैं इसमें, अब मैं चाहता हूँ एक Alias बनाना जो कि पॉइंट करे इसको, ठीक है। तो पोस्ट की कॉल होती है, एक एपीआई होती है Aliases, ठीक है, उसमें जाता है एक्शंस। अब देखो एक्शंस मैंने टैब दबाया, अपने आप आ गया है, ठीक है। एक्शन और भी हो सकती है, जैसे कि रिमूव भी होती है। अभी हमें क्या करना है, ऐड करना है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे खुद लिख दिया है किबाना ने, बताइए भाई Index का नाम स्टूडेंट्स है, ठीक है, और बताइए Alias का नाम, ठीक है। तो मैं देता हूँ स्टूडेंट्स Alias, ठीक है। अच्छा, चलाते हैं इसको, एक्नॉलेज्ड हो गया। तो देखेगा अब मैं अगर गेट करता हूं स्टूडेंट्स Alias पे सर्च करते हैं, देखेगा क्वेरी देते हैं मैच ऑल, ठीक है, चला के देखते हैं क्या होता है। तो देख रहे हो हमने Alias पे सर्च किया, लेकिन आ क्या गया है, स्टूडेंट्स आ गए, ठीक है ना, Index की डिटेल्स भी आ गई हैं, ठीक है। अच्छा ठीक है, हमें आ गया है क्या करना, Alias क्रिएट करना। अब एक काम करता हूँ, एक दूसरा Index बनाता हूँ टीचर्स, उसमें भी एक डॉक्यूमेंट डाल देते हैं, ठीक है। पहली टीचर है हमारी गीता जी, तीस साल उनकी उम्र है, इंसर्ट किया, हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैं क्या करना चाहता हूं, देखिए यहां पर मैं ना ये भी कर सकता हूं कि, कि सेम Alias को मैं पॉइंट करा दूं टीचर्स में भी, समझ रहे हैं, लेकिन हमने नाम ही उस तरह का ले लिया था कि हम पॉइंट नहीं करा पाएंगे स्टूडेंट्स Alias. तो एक काम करते हैं, इसको रीनेम कर लेते हैं। रीनेम कैसे करेंगे, इसको रिमूव कर देंगे, ठीक है। चलिए रिमूव किया मैंने, हो गया। दोबारा से फिर ऐड किया, अब देते हैं स्कूल दे दिया भाई स्कूल, ठीक है। टीचर्स भी आ जाएंगे, स्टूडेंट्स भी आ जाएंगे, एक्नॉलेज हो गया, ठीक है। अब मैं करता हूँ, अब मैं टीचर्स भी दे देता हूँ। यहाँ पे स्कूल में ही मैंने स्टूडेंट्स डाल दिए, स्कूल में ही मैंने टीचर डाल दिए। तो स्कूल क्या है, अब एक पॉइंटर है जो कि पॉइंट कर रहा है दोनों को, स्टूडेंट्स को भी एंड टीचर्स को भी। अब अगर देखेगा मैं स्कूल पर सर्च करता हूँ, स्कूल पर सर्च करते हैं, देखिएगा तो देखिएगा यहाँ पर गीता जी भी आ गई हैं टीचर्स Index से और राम जी भी आ गए हमारे स्टूडेंट्स Index से, ठीक है। अच्छा, अब मैं चाहता हूं कि स्कूल नामक Alias से हम हटा दें किसको, स्टूडेंट्स को हटा देते हैं। तो मैं क्या चला दूंगा, रिमूव एक्शन चला दूंगा और यहाँ पे Index का नाम दे दूंगा कि मैं कौन सा Index रिमूव करवाना चाहता हूं उस Alias से। अभी जो Alias दो को पॉइंट कर रहा है फिर एक को पॉइंट करेगा, ठीक है ना। तो हम क्या कर देते हैं, हम स्टूडेंट्स को हटा देते हैं, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इस Alias को, है ना, हमने जो पॉइंट कर रहा था रिमूव, तो हमने ये Alias रिमूव कर दिया। किससे रिमूव किया, स्टूडेंट्स रिमूव किया। फिर चला के देखते हैं, अब बस टीचर्स रह गए। देख रहे हो कितनी फ्लेक्सिबिलिटी मिल रही है। और तो और ये वाइल्ड कार्ड्स भी सपोर्ट करता है। एक काम करते हैं, सब कुछ डिलीट मार देते हैं ना, डिलीट स्टूडेंट्स, डिलीट टीचर्स। तो देखिएगा हमने टीचर्स एंड स्टूडेंट्स सब डिलीट कर दिए हैं, दोनों ही डिलीट कर दिए, यानी कि जिसे Alias पॉइंट कर रहा था वही उड़ा दिया है, ठीक है। अब मैं क्वेरी चलाऊंगा ना तो क्वेरी नहीं चलेगी, क्यों? क्योंकि अब ना Alias हमारे किसी को पॉइंट ही नहीं कर रहा है। देखिए Alias डिलीट नहीं हुआ है लेकिन Alias किसी को पॉइंट नहीं कर रहा है, समझ रहे बात को, ठीक है ना। तो ये क्या है, इस समय किसी को पॉइंट नहीं कर रहा है, ऐसे ही पड़ा हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, तो हमने अभी तक क्रिएट सीख लिया है, ठीक है ना, Alias को क्रिएट कैसे करते हैं, रिमूव कैसे करते हैं, ठीक है ना, अपडेट करना भी सीख ही लिया है, ठीक है ना, एक ही बात। रिट्रीव कैसे करते हैं, ठीक है, रिट्रीव बच रहा है तो एक काम करते हैं, सब कुछ हटा देते हैं, एक नई शुरुआत करते हैं। एक Index बनाने जा रहा हूं मैं, ठीक है, इसमें एक हम डाल देंगे स्टूडेंट, ठीक है, नेम क्या है भाई का, राम ही है, और हमारी एज क्या हुई इसकी, दस साल, ठीक है, और एक क्लास टू, क्लास टू में श्याम है एंड वो उससे एक साल बड़ा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। स्टूडेंट क्लास वन क्रिएट हो गया, स्टूडेंट क्लास टू क्रिएट हो गया, ठीक है। तो मैं क्या दिखाना चाहता हूँ आपको कि देखेगा पोस्ट Alias है ना, पोस्ट की कॉल होती है Alias की, एक्शन दी हमने, ठीक है। यहाँ पर ना मैं मैं अब क्या दे सकता हूँ, पैटर्न दे सकता हूँ, ठीक है, पैटर्न। तो Index में मैंने यहाँ पैटर्न दे दिया और यहाँ मैं बोल देता हूँ स्टूडेंट्स, Alias का नाम स्टूडेंट्स। तो जो स्टूडेंट्स होगा ना वो इसको भी पॉइंट करेगा, अब इसको भी पॉइंट करेगा, दोनों Index को पॉइंट करेगा, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स क्लास वन में चाहे एक करोड़ स्टूडेंट्स हो सबको पॉइंट करेगा, स्टूडेंट्स क्लास टू में कितने भी स्टूडेंट्स हो उनको भी पॉइंट करेगा, ठीक है। चलाते हैं, एक्नॉलेज हो गया, गेट की कॉल स्टूडेंट्स पर, है ना, क्वेरी चलाते हैं, है ना, सर्च क्वेरी मैच ऑल, ठीक है, एंटर किया, देख रहे हो दोनों आ गए। अच्छा कुछ पुराने पड़े हुए तो वो भी आ गए, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, सही है। अच्छा अब मैं रिट्रीव करना बता रहा था आपको, ठीक है, कर लेते हैं। रिट्रीव में क्या है, गेट Aliases, गेट Alias किस पे चलाएंगे, हम चलाएंगे स्टूडेंट पर। मान लीजिए मेरे को स्टूडेंट क्लास वन के Alias देखने हैं, ठीक है, तो इस पे Alias चला दूंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा आ गया भाई स्टूडेंट क्लास वन के Alias कितने हैं, ये रहा स्टूडेंट्स है, ठीक है। तो स्टूडेंट क्लास वन से एसोसिएटेड Aliases आ गए हमारे, एक ही है और उसका नाम है स्टूडेंट्स। और ये खाली ऑब्जेक्ट यहाँ पर आया है, इसका मतलब क्या है कि कोई कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, ठीक है, कोई कॉन्फ़िगरेशन एसोसिएटेड नहीं है। अच्छा अब इसका मतलब क्या है भाई, कन्फ्यूजन एसोसिएट क्या बोल रहे हो, बताता हूँ। एक काम कर लेते हैं, पोस्ट की कॉल होती है ना Alias की, ठीक है, एक्शन, देन हम क्या करते हैं यहाँ पे रिमूव करते हैं, अ, है ना, रिमूव, रिमूव, और Index पे मैं दे देता हूँ स्टूडेंट्स वाइल्ड कार्ड वाला, और Alias हमारा क्या है, स्टूडेंट्स ही है, तो सब में से अब ये डिलीट हो जाएगा, ठीक। अच्छा दोबारा से ऐड करते हैं। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इसको एक फिल्टर के साथ ऐड करूंगा, कुछ प्रॉपर्टीज भी दूंगा। अब देखिए जितने भी स्टूडेंट्स अंडरस्कोर से मेरे इंडेक्सेस थे, है ना, फिलहाल क्या थे, मेरे ख्याल से चार थे, है ना, चार इंडेक्सेस थे मेरे, ठीक है। तो स्टूडेंट्स उनको पॉइंट करने लगेगा, अच्छी बात है, ठीक है। लेकिन मैं कुछ कुछ फिल्टर लगाना चाहता हूँ, ठीक है, तो फिल्टर भी हम लगा सकते हैं। अब हमें पता है नेम फील्ड तो थी ही, ठीक है, नेम फील्ड तो थी हमारी, तो एक काम कर लेते हैं, फिल्टर लगाते हैं कि भाई राम वाले स्टूडेंट जो है ना, जिनका नाम राम है वो वाले आ जाएं, है ना। मैं बस एक ऐसी एग्जांपल दे रहा हूँ रैंडम, ठीक है। तो मैंने लिखा टर्म, मैंने लिखा नेम और मैंने लिखा क्या, राम, चला दिया, एक्नॉलेज हो गया। अब सर्च करते हैं गेट स्टूडेंट्स और सर्च एपीआई, भले गेट भी कर लेते हैं ना, गेट भी कर लेते हैं, गेट करके देख लेते हैं, स्टूडेंट्स न्यू में देख लेते हैं, स्टूडेंट्स न्यू में Aliases आए हैं क्या, आया तो है भाई, और देखो फिल्टर भी आ गया, पहले खाली था ना ये, अब फिल्टर भी आ गया, ठीक है, कोई नहीं बात नहीं, चलिए हटाते हैं इसको, ठीक है। स्टूडेंट्स में सर्च करते हैं मैच ऑल, है ना, match all, query match all, यार एक भी नहीं आया, अच्छा एक भी नहीं आया। एक काम करते हैं, फिल्टर को उड़ाते हैं, फिर से चलाते हैं, फिल्टर को उड़ाया, अब क्वेरी चलाते हैं, राम आ रहा है, राम आ तो रहा है यार, बल्कि दो बार आ रहा है, ठीक है, दो बार आ रहा है, लेकिन जब, लेकिन जब मैं फिल्टर लगा रहा हूँ तो क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि भाई जो नाम फील्ड है ना वो I guess हमारी टेक्स्ट फील्ड है, और टेक्स्ट फील्ड के लिए मैच यूज करते हैं, मैच, ठीक है। अब चलाते हैं, अब चलाते हैं, आ गया राम, ठीक है। ये सब जो कहानी है ना वो सब पढ़ेंगे जब हम क्वेरी पढ़ेंगे डिटेल में, अभी तो हमने मैच ऑल ही पढ़ा है, ठीक है ना, ठीक है। कहानी का सार ये है कि हमने क्रिएट करना देख लिया है, अपडेट भी, रिमूव भी, बल्कि हमने रिट्रीव भी देख लिया है, हमने सब देख लिया है Alias का। मल्टीपल इंडिसेस को कैसे पॉइंट करता है, पैटर्न को कैसे पॉइंट करता है Alias, वो देख लिया है। अगर, अगर अंडरलाइंग इंडिसेस को हम डिलीट कर देते हैं तो क्या होता है हमारे Alias का, वो भी हमने देख लिया है। हम कुछ फिल्टर वगैरह भी दे सकते हैं, ठीक है। एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, रिमूव कर लेते हैं, रिमूव कर देते हैं, ठीक है, रिमूव कर दिया मैंने, सब कुछ हटा दिया, ठीक है। फिर से डालता हूँ मैं पुट, Alias पुट नहीं पॉज की कॉल होती है, Alias एक्शंस ऐड करना चाहता हूँ मैं। स्टूडेंट्स क्लास वन में किया मैंने, नाम मैंने इसका दिया सिर्फ स्टूडेंट्स, ठीक है, एक्नॉलेज हो गया। गेट तो चली जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, गेट क्वेरी मैच ऑल चल गया, कोई दिक्कत नहीं है, आ गया राम। अच्छा मैं देखेगा अब क्या करना चाहता हूँ, मैं पुट करना चाहता हूँ इसमें, देखते हैं हो भी पाएगा या नहीं, है ना। Alias की हेल्प से पुट करना चाह रहा हूँ मैं, देखते हैं भाई। डॉक आईडी टू के साथ, है ना, वन वाला तो है। मैं श्याम को डालना चाहता हूँ इसमें, श्याम, और उसकी उम्र कितनी है, दस साल है वो भी, है ना, राम की तरह क्लास वन में ही तो है ना ये तो, छोटे बच्चे। अच्छा मैं बेसिकली करना क्या चाह रहा हूँ, देखो मैं Alias की हेल्प से, है ना, Alias की हेल्प से डॉक्यूमेंट को Index करने की कोशिश कर रहा हूं मैं। चला के देख लेते हैं, क्रिएट हो गया, देख रहे हो क्रिएट हो गया। देख लेते हैं किसके अंदर जाके देखता हूं, मैं देखता हूं इस बार क्लास वन के अंदर जाके, क्वेरी मैच ऑल चलाया, देखो भाई दोनों आ गए। अच्छा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब मैं क्या करता हूं, देखो अब मैं क्लास टू को भी पॉइंट करवा देता हूं स्टूडेंट्स Alias से, ठीक है भाई, एक्नॉलेज हो गया, ठीक है। अब, अब Alias स्टूडेंट्स जो है वो क्लास वन के स्टूडेंट्स को भी पॉइंट कर रहा है और दूसरी कक्षा के छात्रों को भी पॉइंट कर रहा है, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूँ, डॉक थ्री किया मैंने और मैं घनश्याम को ऐड करना चाहता हूँ। घनश्याम, उसकी एज भी दस साल है। एरर आ गई है भाई, एरर आ गई है। बोल रहा है देखो भाई, कह रहा है कि भाई पागल हो गया तुम, स्टूडेंट्स दो Index को पॉइंट कर रहा है और आप राइट कर रहे हो, तो ये तो बताओ भाई कहाँ राइट करना है आपको। ये बोल रहा है no write index is defined for alias students, the write index may be explicitly disabled, ये फलाना ठिकाना, ठीक है ना। कहने का सार ये है कि आपको राइट Index भी बताना पड़ेगा। जब आप दिखे, मान लेते हैं अब चाहते हैं आप जब भी मैं राइट की कॉल चलाऊं, राइट की स्टूडेंट्स Alias पर, तो क्लास टू में जाके वो ऐड हो। तो जब आप क्लास टू में ऐड करवा रहे हो तो यहां पर डाल दीजिएगा is underscore write underscore index equal true, चला दीजिए, एक्नॉलेज हो गया। अब जब आप घनश्याम को डालोगे तो एरर नहीं आई है, ठीक है, और क्लास टू को सर्च करोगे तो घनश्याम इसमें ऐड हो गया, ठीक है, बहुत बढ़िया भाई। ये हमने पढ़ लिया है Alias, ठीक है। हमने देखा Alias को ऐड कैसे करते हैं, रिमूव कैसे करते हैं, कुछ फिल्टर वगैरह देना हो वो कैसे देते हैं, है ना। With the help of alias API सारा काम हो जाता है। मल्टीपल इंडिसेस हम पॉइंट करा सकते हैं, वाइल्ड कार्ड का यूज कर सकते हैं, राइट की कॉल चला सकते हैं। लेकिन अगर दो इंडिसेस को पॉइंट कर रहा है तो राइट की कॉल किस पर चलानी है वो आपको मेंशन करना पड़ेगा। यहाँ तक कि अगर आपको राउटिंग आती है, है ना, राउटिंग पैरामीटर्स भी आप पास कर सकते हैं इनसाइड those filters, है ना। जैसे हमने यहाँ पे मैच की क्वेरी चलाई थी, वैसे ही यहाँ पर हम राउट, राउटिंग पैरामीटर्स भी पास कर सकते हैं, जैसे कि सर्च राउटिंग, है ना, Index राउटिंग, ठीक है। लेकिन हमने अभी पढ़े नहीं है ये चीज़, है ना, कोई लेक्चर मैंने अभी बनाया नहीं है सर्च राउटिंग Index राउटिंग पर, तो अभी नहीं देख रहे हैं इनको, बाद में देखेंगे, ठीक है ना। मेरे को याद दिलवा देना आप, है ना, कमेंट वगैरह करके, स्पैम करके कि हाँ भाई मेरे को वीडियो बनानी है, ठीक है। पहले मैं राउटिंग पढ़ाऊंगा, ठीक है, फिर मैं एक वीडियो और बना दूंगा कि भैया देखिए Alias में कैसे यूज कर सकते हैं, वैसे वो ऑब्वियस हो जाएगा, ठीक है ना। जब आप राउटिंग पढ़ लेंगे तो यहाँ पर भी लिख पाएंगे, उसमें कुछ नई बात नहीं है, ठीक है। तो मेरे को याद दिलवा दीजिएगा खास कि भैया राउटिंग पढ़ानी है मेरे को, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही भाई।